हमारे लिए छत्रपती सिवाजी महराज आराज देव है और मैं आज सर जुका करके मेरे आराज देव छत्रपती सिवाजी महराज की उनके चरणों में मस्तख रखके माफी मांगता हूँ बीर सावरकर को गालिया देने के बावजुद भी माफी मांगने को जो तयार नहीं है अदालतों में जाकर कर लड़ाई लटने को तयार है आज इस कायरकम की चर्चा करने से पहले मैं अपने रदय के भावों को व्यक्त करना चाहता जब 2013 में भारतिय जनता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री पत के उम्मीदवार के रुप में निश्चित किया तो मैंने सबसे पहला काम किया था राइगर के कीले पर जाकर के छत्रपती सिवाजी माहराज की समाधी के सामने बैट करके प्रार्थना की थी एक भक्त अपने आराज्य देव को जिस प्रकार से प्रार्थना करता है उसे भक्ती भाव से आशिरवाद ले करके मैंने राष्ट सेवा की एक नई आत्रा का आरंब किया था पिछले दिनों सिंदू दूर्ग में जो हुआ मेरे लिए मेरे सभी साथ्यों के लिए चत्रपती सिवाजी महराज ये सिर्म नाम नहीं है हमारे लिए चत्रपती सिवाजी महराज ये सरफ राजा महराजा राज पूरू समात्र नहीं है हमारे लिए चत्रपती सिवाजी महराज आराज्य देव है और मैं आज सर जुका करके मेरे आराज्य देव चत्रपती सिवाजी महराज की उनके चरणों में मस्तख रखके माफी मांगता हूं हमारे संस्कार अलग है हम वो लोग नहीं है जो आए दिन भारत मा के महान सपूत इसी धर्ति के लाग वीर सावर करको अनाप सनाप गालिया देते रहते हैं अपमानित करते रहते हैं देश भक्तों की भावनाओं को कुचलते हैं उसके बावजुद भी बीर सावर करको गालिया देने के संसकार को अब जान ले और यह हमारे संसकार है कि